टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं आज हम, चैप्टर नंबर टू, यूनिट फर्स्ट का ही पार्ट है ये, उपवलय। उपवलय जैसा कि इसका नाम खुद परिभाषित कर रहा है, हम पहले भी कई बार उपसमुच्चय या फिर उपग्रुप इनके बारे में कर चुके हैं, उसी प्रकार की परिभाषा इसमें है। मान लो कि आर प्लस और गुणा एक वलय है, तो अगर S R का कोई भी एक सबसेट बन जाए, उपसमुच्चय, यानी आर के अवयवों को लेकर एक नया समुच्चय परिभाषित कर दिया जाए S, ये S इन्हीं संक्रियाओं के लिए जो संक्रियाएं पहले परिभाषित की जा चुकी हैं, इन्हीं संक्रियाओं के लिए अगर फिर से नया वलय परिभाषित कर देते हैं, यानी वलय की जितनी भी कंडीशंस थी वो सारी की सारी इसमें अप्लाई हो जाती हैं, वलय को फिर से परिभाषित कर देता है, तो इस S प्लस इंटू को आर प्लस इंटू का उपवलय कहते हैं। हमारे पास उपवलय की या subring की डेफिनेशन होगी कि अगर आर प्लस इंटू एक रिंग है, एस प्लस एक सबसेट है, अरिक्त होना चाहिए। अरिक्त का मतलब इसमें खाली तो बन ही नहीं सकता, खाली बनेगा तो उस स्थिति में वलय परिभाषित नहीं हो पाएगा, क्योंकि वलय परिभाषित होने के लिए आबेली ग्रुप होना चाहिए प्लस के लिए, और प्लस के लिए आबेली ग्रुप तभी हो सकता है जब उसमें तत्समक विद्यमान होगा। तत्समक का मतलब जीरो तो कम से कम होना ही चाहिए उसमें। अगर जीरो उसमें विद्यमान होगा तो इसका अर्थ ये हो गया कि एस खाली तो नहीं होगा, एम्प्टी सेट नहीं बनेगा, कम से कम एक अवयव तो आएगा ही आएगा। अब अगर एस सबसेट है आर का और एस इन्हीं दो संक्रियाओं एडिशन और मल्टीप्लिकेशन जो लेके चल रहे हैं, जिसके लिए ये रिंग को डिफाइन कर रहा था, उसी के लिए एक नया वलय बना दें तो उसे subring कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल, आपने वास्तविक संख्याओं पर जोड़ और गुणा एक वलय लिया हुआ है और हमें पता है कि Q परिमेय संख्याएं, परिमेय संख्याएं हमेशा सबसेट होता है आर का, Q प्लस गुणा जो है वह भी एक वलय को परिभाषित करता है, तो हम कहेंगे कि Q जो है वो आर पर उपवलय है, यानी आर के लिए ये एक उपवलय subring को परिभाषित कर रहा है, क्योंकि Q के जो भी एलिमेंट्स हैं वो सारे आर के हैं, आर एक वलय को परिभाषित कर रहा है तो Q भी एक वलय परिभाषित हो रहा है, जोड़ और गुणा के लिए सारी वलय की कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है, इसलिए इसको subring कहेंगे। डेफिनेशन लिख लो।
इसमें दो उपवलय हमेशा बनेंगे। एक उपवलय जो होगा वो आर स्वयं होगा, जो उपवलय से उपवलय बना रहे हैं वो स्वयं भी एक उपवलय को परिभाषित करेगा, और एक हमारे पास फाई बनेगा, फाई नहीं हमारे पास जीरो बनेगा, अकेला जीरो आ जाए जिसमें। ये दो उपवलय हमेशा किसी भी कोई भी वलय लेके चलेंगे तो ये दो उपवलय अवश्य बनेंगे। इन दोनों उपवलयों को हम विषम उपवलय या फिर इसका एक और नाम है तुच्छ उपवलय, इम्प्रॉपर subring. ये सभी विषम उपवलय या इम्प्रॉपर उपवलय कहलाए, subring कहलाएंगे, और बाकी जितने भी बनते हैं उनको प्रॉपर subring या उचित उपवलय कहते हैं। खुद और जीरो दोनों उपसमुच्चय हैं, प्रत्येक समुच्चय खुद का उपसमुच्चय होता है और जीरो भी हमेशा उपसमुच्चय बनेगा। ये दोनों के दोनों हमारे पास उपवलय हमेशा बनेंगे। इन दोनों को हम इम्प्रॉपर subring या विषम उपवलय कहेंगे, बाकी जो भी बनते हैं उनको हम उचित उपवलय कहते हैं। theorem करेंगे अब इस पर आधारित। हमें जो मेन पार्ट प्रूफ करना होगा कि जब भी हमें एक समुच्चय दिया जाएगा और हमें ये कह दिया जाए, एक रिंग दे दिया जाए और हमें ये कह दिया जाए कि सिद्ध कीजिए कि यह एक उपवलय है, तो जो हम theorem करने जा रहे हैं सिर्फ वही स्टेटमेंट हमें प्रूफ करनी होगी। और वो स्टेटमेंट क्या है, उसको कैसे हमने उपवलय सिद्ध किया, उसको हम प्रूफ करेंगे अभी। इसमें हमें ये दिया हुआ है कि आर एक अरिक्त उपसमुच्चय एस के लिए आर का उपवलय होने हेतु आवश्यक और पर्याप्त प्रतिबंध A belongs to S, B belongs to S के लिए A minus B भी एस का अवयव बनना चाहिए और A into B भी एस का अवयव बनना चाहिए। ये हमें प्रूफ करना है। इसको प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हम मान के चलते हैं, माना प्रूफ पार्ट में एस आर का उपवलय है। हम ये लेके चलते हैं कि ये उपवलय है। पहले हम ये कंडीशन करेंगे कि ये प्रतिबंध सही है, बाद में हम ये लेके चलेंगे कि ये प्रतिबंध सही है, हमें उल्टा प्रूफ करना होगा कि ये उपवलय है। इसको प्रूफ करने के लिए अगर एस आर का उपवलय है तो ए और बी दोनों ही अवयव एस के हैं और एस में संवर्तता का नियम लागू होगा, द्विधारी संक्रिया बाइनरी ऑपरेशन अप्लाई होगा। अगर बाइनरी ऑपरेशन अप्लाई होगा तो इसका मतलब ए इंटू बी जो होगा वो भी एस का एलिमेंट जरूर बनेगा, क्योंकि द्विधारी संक्रिया है या फिर संवर्तता का नियम लागू होता है, संवर्त है।
दूसरी कंडीशन, अगर बी एस का एलिमेंट है तो माइनस बी बी एस का एलिमेंट होगा। माइनस बी इसलिए एस का एलिमेंट होगा क्योंकि ये योज्य प्रतिलोम है। योज्य प्रतिलोम की कंडीशन के अकॉर्डिंग या एडिटिव इनवर्स की कंडीशन के अकॉर्डिंग अगर बी एस का एलिमेंट है तो माइनस बी बी एस का एलिमेंट होगा। अब ए एस का एलिमेंट और माइनस बी बी एस का एलिमेंट है तो इसका मतलब A plus minus B B S का एलिमेंट होगा। अगेन क्लोजर प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग ये क्लोजर प्रॉपर्टी को अप्लाई करता है, संवर्तता का नियम लागू होते हैं। और ए प्लस माइनस बी जो होता है वो ए माइनस बी के इक्वल होगा। अगर ए माइनस बी के इक्वल है तो हमारी जो दोनों कंडीशंस थी वो अप्लाई हो गई, यानी ए बी अगर एस का एलिमेंट है तो ए माइनस बी भी एस का एलिमेंट आ रहा है और ए इंटू बी भी एस का एलिमेंट है, अर्थात प्रतिबंध जो है वो संतुष्ट होता है। अगर उपवलय है तो ये कंडीशंस अप्लाई होंगी। अब हम इसका विलोम करेंगे। विलोम में हम मान के चलते हैं कि S एक उपसमुच्चय है R का, इसमें A और B दो एलिमेंट हैं जिसके लिए A माइनस बी भी S का एलिमेंट है और A into B भी S का एलिमेंट है। ये हम लेके चलते हैं। हमें इसमें सिद्ध करना है S एक उपवलय है। उपवलय सिद्ध करने के लिए S को वलय सिद्ध करना है हमें। R तो वलय है ही, हमें दिया हुआ है, S उसका सबसेट है। S को अगर वलय सिद्ध कर दें तो R का उपवलय बन जाएगा। वलय सिद्ध करने के लिए कंडीशंस क्या क्या है? सबसे पहले S प्लस के लिए अबेली ग्रुप, S प्लस के लिए अबेली ग्रुप बनाने के लिए पहली कंडीशन थी साहचर्यता, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। हमें पता है कि ये सारे अवयव जो हैं, क्योंकि S सबसेट है R का, तो ये जितने भी अवयव आएंगे S में वो सारे के सारे किसके होंगे? R के ही होंगे। ये S के अवयव जितने भी हैं वो सारे के सारे किसके हैं? R के एलिमेंट्स हैं। अब अगर R के एलिमेंट्स में साहचर्यता का नियम लागू होता है जोड़ के लिए, तो S में भी तो साहचर्यता का नियम लागू होगा, क्योंकि उसी के एलिमेंट लेके उसी संक्रिया पर हम साहचर्यता का नियम अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि S सबसेट है R का, R वलय है, अतः S प्लस भी साहचर्य है, वह क्रम विनिमय है। साहचर्यता और क्रम विनिमयता दोनों लागू हो जाएगी। दोनों क्यों लागू होगी? क्योंकि अगर आर में क्रम विनिमयता, योग क्रम विनिमयता का नियम लागू करता है तो एस में भी करेगा, क्योंकि एस में अवयव वही हैं जो आर में थे। जोड़ और घट हमारे पास संक्रिया भी वो सेम है और अवयव भी सेम है, तो वो सारे नियम लागू होंगे। तत्समक चेक करते हैं इसमें क्या इसमें तत्समक विद्यमान होगा या नहीं होगा। तत्समक, योज्य तत्समक की बात कर रहे हैं। अगर ए एस का एलिमेंट है तो ए एस का एलिमेंट, क्योंकि सेम एलिमेंट तो आएगा ही आएगा, दोनों ए अगर एस के एलिमेंट है तो इस नियम अनुसार जो गुणधर्म हमारे पास ए माइनस बी एस का एलिमेंट बनना चाहिए उसके अनुसार ए माइनस ए जो होगा वो भी किसका एलिमेंट बनेगा, एस का, क्योंकि प्रतिबंध संतुष्ट होता है, हम ये लेके चल रहे हैं। अगर प्रतिबंध संतुष्ट होता है तो दोनों अवयव समान होने पर भी ये नियम लागू होगा। अगर ये नियम लागू होगा तो ए माइनस ए भी किसका अवयव बनेगा, एस का। ए माइनस ए का मतलब जीरो, जीरो एस से बिलोंग करता है, अर्थात तत्समक या आइडेंटिटी इसमें एग्जिस्ट करती है। तीसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई, आइडेंटिटी इसमें एग्जिस्ट करती है। उसके बाद में अगर जीरो एस का एलिमेंट है और ए बी एस का एलिमेंट है तो जीरो माइनस ए जो होगा वो भी एस का एलिमेंट होगा। वही same condition, A minus B अगर एस का एलिमेंट बनता है इसका मतलब जीरो माइनस ए भी एस का एलिमेंट बनेगा, और अगर जीरो माइनस ए एस का एलिमेंट है तो माइनस ए भी किसका एलिमेंट होगा, अर्थात योज्य प्रतिलोम की कंडीशन को भी सेटिस्फाई करता है, योज्य प्रतिलोम भी इसमें विद्यमान है। चार कंडीशन थी योग के लिए, साहचर्यता, तत्समक, प्रतिलोमी और क्रम विनिमयता। साहचर्यता और क्रम विनिमयता पहले सिद्ध कर चुके हैं, तत्समक इसमें विद्यमान है, प्रतिलोमी इसमें विद्यमान है, यानी योग के लिए तो अबेली ग्रुप बन गया। वलय सिद्ध करने के लिए अब गुणा के लिए हमें चाहिए साहचर्यता और एक रह गया बंटनता सिर्फ। अगर साहचर्यता और बंटनता दोनों गुणधर्म को पालन करता है तो तो ये एक वलय होगा, अगर नहीं करता तो ये एक वलय नहीं होगा। हमें पता है कि एस के सारे के सारे अवयव आर के हैं, आर में गुणा साहचर्य है, अगर आर में गुणा साहचर्य है तो एस में भी गुणा क्या होगा, साहचर्य होगा। बंटनता गुणधर्म अगर आर में लागू होता है तो एस में भी तो उसी के अवयव लिए हैं तो उसमें भी बंटनता गुणधर्म लागू होगा। तो यहाँ पे सिर्फ इतना ही लिखना है कि एस गुणा में साहचर्य और एस प्लस गुणा बंटनता नियम लागू करता है, अतः एस प्लस गुणा वलय है। अगर ये वलय है तो एस आर का उपवलय है, जो हमें सिद्ध करना था कि एस जो है वो एक आर का उपवलय की कंडीशन को सेटिस्फाई करता है।